चलिए, एक बहुत ही बड़ी चीज़ें देखने को मिली है आज के डेट में। जैसा कि आप सबको पता होगा कि CGTET का एग्जाम कंडक्ट हुआ था अभी हाल ही में जून में, और उसमें कुछ ऐसा न्यूज़ देखने को मिला था कि एक सेंटर में जो पेपर है था या जो ओ एम आर शीट था ना, वो काफ़ी लेट से पहुंचा था और काफ़ी वहाँ के जो बच्चे हैं उन्होंने इसका विरोध भी किया। उसके बाद भी जो लिमिट टाइम थी उस अंतराल में ही पेपर को छीन लिया गया था। इस चीज़ों को लेकर वहाँ के जितने भी अभ्यर्थी थे वो सभी उच्च कार्यालय गए, व्यापम में अपनी बातें रखी थी। इसको लेकर ये बहुत ही अच्छा और पॉजिटिव चीज़ें उन लोगों के लिए देखने को मिला है। ऐसा हालांकि अभी तक कभी नहीं हुआ है कि किसी एग्जाम के लिए व्यापम, स्पेशली अगर हम बात करें CGTET के एग्जाम में, तो उसको फिर से कंडक्ट कराया जाए। तो अभी ये एग्जाम फिर से कंडक्ट होने वाले हैं। डेफिनेटली एक फिर फिर से उन बच्चों के लिए एग्जाम होने वाले हैं जिन बच्चों का उस एग्जाम सेंटर में पेपर था। अगर हम बात करें तो ये कहाँ का मामला था, तो देखो ये सेकंड पेपर का मामला था। सिक्स टू एट के लिए जो पेपर हुआ था ना, धमतरी का एक सेंटर था। अगर हम सेंटर का नाम देखें तो महर्षि वेद व्यास शासकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय में ये चीज़ें हुई थी। वहाँ पर जो ओ एम आर शीट था वो काफ़ी लेट से पहुँचा था, लगभग एक से डेढ़ घंटे लेट से, है ना। तो ये डेफिनेटली एक बड़ा ब्लंडर था और इनमें इस तरह की चीज़ें किया जाना उचित था। तो देखो बातें क्या क्या है मुख्य रूप से। छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा में छठवीं से एक आठवीं तक के जो अध्यापन के लिए टीट हुआ था उसमें वो तेईस जून को आयोजित किया गया था पेपर, आप सबको पता है, दो बजकर चार पैंतालीस तक, है ना। यहाँ पर सभी तैंतीस जिलों में आयोजित किया जाता है, हर एक जिलों में ये एग्जाम्स आयोजित किए जाते हैं व्यापम का, आप सबको पता है। लेकिन जो महर्षि वेद व्यास शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय भखारा, है ना, ये आप देख लीजिए स्पष्ट रूप से, भखारा का जो एग्जाम सेंटर था महर्षि वेद व्यास शासकीय स्नातकोत्तर, है ना, ये कॉलेज भखारा कॉलेज का जो सेंटर था वहाँ पर दो सौ अट्ठासी, ठीक है, चार सौ आवंटित परीक्षाओं में दो सौ अट्ठासी उपस्थित हुए थे। चार सौ कुल वहाँ पर अभ्यर्थियों को पेपर दिलाना था जिसमें दो सौ अट्ठासी लोग वहाँ पर उपस्थित हुए थे। इन लोगों का हुआ क्या, परीक्षा केंद्र में उत्तर पुस्तिका विलंब से प्राप्त होने से के संबंध में कतिपय परीक्षार्थियों से लिखित अभ्यावेदन प्राप्त हुए थे। वहां उन लोगों ने उसी समय तुरंत इसका विरोध भी किया, उसके बाद आवेदन निवेदन भी करे थे, क्योंकि डेफिनेटली उनसे ना इन लोगों का नुकसान हुआ था, है ना। एक से डेढ़ घंटा ओ एम आर शीट को लेट दिया जाना ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेड चीज़ें हैं, ये एक्सेप्ट करने वाली चीज़ें नहीं थी। तो यहाँ पर जैसे कि स्पष्ट दिया गया, देख लीजिए, डेढ़ घंटे विलंब से, मतलब अब तीन तीस तक, है ना, दोपहर तीन तीस तक इसको दिया गया था। पेपर दो बजे चालू होना था और उनको ओ एम आर शीट दिया गया तीन बजकर तीस मिनट तक, तो काफ़ी विलंब हुआ था। अतः परीक्षार्थियों के हित में व्यापम ने पुनः परीक्षा करने की निर्णय लिया है, ठीक है। फिर से इन लोगों को एग्जाम दिलाना पड़ेगा। जिस सेंटर में एग्जाम हुआ था ना, एग्जाम उसी सेंटर में होगा, भखारा कॉलेज के सेंटर में होगा, धमतरी के। एग्जाम कब होगा वो सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो एग्जाम आप देख लीजिएगा बीस जुलाई को, है ना, बीस जुलाई को एग्जाम एग्जाम कंडक्ट होने वाले हैं। बीस जुलाई को ये हो जाएगा दो बजकर पैंतालीस मिनट में, सेम टाइमिंग होगी एग्जाम कंडक्ट कराने का, और सिर्फ उसी पेपर के एग्जाम होगा जिस पेपर में ये बातें हुई थी, सेकंड पेपर में, सिक्स टू एट वाले पेपर में, और सिर्फ उन्हीं सेंटर बस में होगा, है ना, और सिर्फ उन्हीं अभ्यर्थियों के लिए होगा जो उस दिन प्रेजेंट थे। दो सौ अभ्यर्थी उस दिन प्रेजेंट थे तो सिर्फ दो सौ अट्ठासी अभ्यर्थियों के लिए ही ये पेपर कंडक्ट कराया जाएगा। ऐसे अभ्यर्थी जहां जिनका वहां सेंटर था और उस दिन प्रेजेंट नहीं थे, वो अभ्यर्थी यहाँ एग्जाम दिलाने के लिए पात्र नहीं होंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये हो जाती है कि अगर ये दो सौ अट्ठासी अभ्यर्थी चाहे तो पेपर दिला सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं भी दिलाएंगे तो कोई दिक्कतें नहीं है। उनके अगर पेपर नहीं दिलाते हैं ना, तो पहले जो पेपर दिलाए हैं, ठीक है, पहले जो पेपर दिलाए हैं वही वाला उसका ओ एम आर शीट को मूल्यांकन किया जाएगा। अगर वो पेपर दिलाते हैं तो 20 तारीख वाला ओ एम आर शीट मूल्यांकित किया जाएगा, ठीक है। तो अगर किसी को लगता है कि उनका पेपर अच्छे से बना है तो फिर से पेपर दिलाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर किसी को लगता है, जिनको लगता है कि फिर से दिलानी चाहिए, उन लोग फिर से 20 तारीख को, है ना, 20 जुलाई को पेपर दिला सकते हैं उसी सेंटर में, उसी टाइम में। तो ये पहली बार हमको एक अलग चीज़ दिखने को मिली है व्यापम से कि किसी को या किसी एग्ज़ाम को फिर से कंडक्ट कराने की नौबत आई है। और खामियां अगर हम बोले तो डेफिनेटली ये व्यापम का ही या एग्ज़ाम कंडक्ट कराने वाली बॉडी का ही खामियां माना जाएगा, क्योंकि सही समय पर सही चीज़ों को पहुंचाना, पहुंचाने और एग्ज़ाम को सफलतापूर्वक कंडक्ट कराने की सारी जिम्मेदारियां किसकी होती हैं, व्यापम की या एग्ज़ाम कंडक्ट कराने वाली इंस्टीट्यूट की ही होती है। तो व्यापम को देखें या किसी भी तरह का कोई भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराने वाले जो बॉडीज़ हैं ना वर्तमान में, देखने को ये मिल रहा है कि फिर से पेपर का नाम, कहीं पेपर लीक हो जाना या इस तरह के किसी न किसी तरह की कमियां या किसी न किसी तरह के नेगेटिव चीज़ें अक्सर हमको देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली ये वर्तमान जो शिक्षा पद्धति है या एग्ज़ाम कंडक्ट कराने वाले जो बॉडीज़ हैं उन लोगों के लिए ये नेगेटिव चीज़ें हैं कि जिनके ऊपर सारी दारोमदार है, जिनके ऊपर सारी चीज़ें डिपेंडेंट है, जिनके ऊपर जो पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं उनका भविष्य है, अगर वहीं इतनी बड़े बड़े ब्लंडर्स या इतने बड़े बड़े खोट अगर दिखेंगे, जैसे अगर हम बात करें एनटीए का, हाल ही में आप सबने देखा होगा कि एनटीए में नीट के एग्ज़ाम और यूजीसी नेट के एग्ज़ाम को कैंसिल करना पड़ा एग्ज़ाम के कुछ दिन के बाद ही, है ना। तो इस तरह की जो चीज़ें होती है डेफिनेटली वो स्वीकार करने योग्य नहीं है। उम्मीद करते हैं ऐसी चीज़ें इन फ्यूचर कभी ना देखने को मिले और जो भी एग्ज़ाम्स कंडक्ट होते हैं उस पर प्रॉपर पूरी तरह से अच्छे से व्यवस्था किया जाए, ताकि इस तरह की खामियां लेट से पहुंचना या किसी भी तरह का कोई पेपर लीक हो जाना, ऐसी चीज़ें तो देखने को न मिले। अच्छा, अब क्योंकि इन लोगों का फिर से एग्जाम कंडक्ट होना है तो होगा क्या, सेम सिलेबस पर नया क्वेश्चन पेपर बनेगा ना, नए क्वेश्चंस होंगे, अलग क्वेश्चंस होंगे, और कोशिश यही होगी कि उसी पैटर्न के क्वेश्चन हो, उसी लेवल के क्वेश्चन हो जो लेवल के क्वेश्चन वहाँ पर दिए गए थे, ठीक है। क्योंकि दो अलग अलग फिर अब पाली वाली बात हो गई, जैसे ऑनलाइन एग्जाम्स होते थे ना पहले, उसमें अलग अलग पालियों में, है ना, अलग अलग पालियों में एग्जाम्स कंडक्ट कराए जाते थे, तो अलग अलग पालियों में डिफरेंट क्वेश्चन पेपर्स बच्चों को देखने को मिलता था, ठीक है। तो कहीं किसी का क्वेश्चन पेपर ज़्यादा कठिन, सरल, ऐसी वाली भी बातें हमको देखने को मिलती थी। लेकिन ये दो ही पेपर्स हैं, एक तो पेपर अपने जो डेट में है वो वाला, और एक जो पेपर 20 जुलाई को होने वाला है वो वाला। बहुत अच्छी बात है, जो अभ्यर्थी वहाँ, जो दो सौ अट्ठासी अभ्यर्थी उस एग्ज़ाम सेंटर में थे, भखारा धमतरी के एग्ज़ाम सेंटर में जो थे, उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छी बात है, फिर से उन लोग अपना एग्ज़ाम दिला सकते हैं अच्छे से। तो सारी चीज़ें पॉजिटिव ही है इन बच्चों के लिए, तो बाकी नेगेटिव है ऐसे एग्ज़ाम कंडक्ट कराने वाले संस्थाओं के ऊपर। उम्मीद करते हैं कि ऐसी चीज़ें इन फ्यूचर कभी भी हमको और देखने को ना मिले। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर चैनल में नहीं हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा आप अपने आने वाले एग्जाम्स की तैयारियां के लिए और इसी तरह की और भी इन्फॉर्मेटिव चीज़ों के लिए हमारे साथ जरूर बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।